Hi guys, welcome back to my YouTube channel Tirdiya classes. तो दोस्तों आज अपने पढ़ने वाले हैं कॉटन क्रॉप के बारे में, यानी कि कॉटन के अंदर जो लगने वाली जो डिजीज है कॉटन यानी कि कपास जो आपकी क्रॉप है उसके अंदर कौन कौन से रोग लगते हैं उनके बारे में आज अपने डिटेल में स्टडी करेंगे। कौन से कॉजल ऑर्गेनिज्म है, क्या उनके सिम्टम्स है, क्या उनके कंट्रोल मेजर्स हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है गोविंद tirdiya और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल tirdiya classes. तो जो पहली डिजीज है कॉटन की, जो कॉटन मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉटन की जो डिजीज है वो है बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ कॉटन। क्या है? बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ कॉटन जो बैक्टीरिया से होती है, जेंथोमोनास एक्जेनोपोडिस मालवेशियरम इसका क्या है, कॉजल ऑर्गेनिज्म है, यानी कि ये एक बैक्टीरियल डिजीज है, बैक्टीरिया से होती है। बैक्टीरिया कौन सा है? जेंथोमोनास एक्जेनोपोडिस मालवेशियरम, ठीक है। इसको अपने बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ कॉटन को अपने एंगुलर लीफ स्पॉट भी कह देते हैं। इसके अलावा इसको अपने बॉल रोट भी कह सकते हैं। इसको अलावा, इसके अलावा अपने ब्लैक लेग या अपने ब्लैक आर्म, ये सब इसके नाम है। आपको बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ कॉटन से नाम मिल के आप इन सब नाम से भी आपको ये डिजीज मिल सकती है, ठीक है। Angular leaf spot, boll rot, black leg या ब्लैक आर्म, ये सब बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ कॉटन के ही नाम है। ये एक सीड बॉर्न पैथोजन है, ठीक है, सीड बॉर्न प्लांट पैथोजन है। इसके सिम्टम्स की बात करें तो सीडलिंग ब्लाइट होती है। इसमें क्या होती है? इसमें जो सीडलिंग होती है उसमें ब्लाइट होती है और एंगुलर लीफ स्पॉट होता है। एंगुलर लीफ स्पॉट क्या होता है? जो आपकी लीव्स होती है उसमें मतलब कि जो इसके जो स्पॉट होते हैं वो मतलब ऐसे कोण में होते हैं, तो इसको अपने कोणीय पत्ती धब्बा भी बोलते हैं हिंदी में एंगुलर लीफ स्पॉट को। तो आपको ये ऐसे वेंस होगी और वेंस के अंदर आपको ऐसे धब्बे दिखने को मिलेंगे, तो इसलिए इसको अपने एंगुलर लीफ स्पॉट भी कहते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट है वैन ब्लाइट या वैन नेक्रोसिस या ब्लैक वैन। तो इसमें क्या होती है, जो लीव्स के अंदर जो वैन्स होती है ना उनके अंदर ब्लाइट हो जाती है, यानी नेक्रोसिस हो जाता है, वो ब्लैक कलर की हो जाती है, तो इसलिए इसको अपने वैन ब्लाइट भी कहते हैं, वैन नेक्रोसिस या ब्लैक वैन भी कह देते हैं। फिर नेक्स्ट है ब्लैक आर्म, तो इसको हिंदी में अपने कहते हैं काली भुजा। तो ब्लैक आर्म में क्या होता है, जो आपकी जो फ्रूटिंग जो ब्रांचेज होती है वो कैसी हो जाती है, ब्लैक कलर की हो जाती है और नीचे झड़ जाती है, तो इसलिए इसको अपने कहते हैं ब्लैक आर्म डिजीज, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो इसका सिम्टम है वो है स्क्वायर रोट। स्क्वायर रोट या बॉल रोट। तो इसकी जो कॉटन की आपकी जो बॉल होती है उस पर इसके सिम्टम देखने को मिलते हैं, यानी कि जो बॉल होती है कॉटन की वो आपकी रोटिंग हो जाती है उसकी बॉल की। तो ये सब बैक्टीरियल ब्लाइट जो आपकी कॉटन की डिजीज है किससे होती है, बैक्टीरिया से, जेंथोमोनास एक्जेनोपोडिस मालवेशियरम। इसको एंगुलर लीफ स्पॉट भी बोलते हैं क्योंकि इसके लीफ पर जो स्पॉट आते हैं वो एंगुलर होते हैं, कोणीय पत्ती धब्बा बोलते हैं हिंदी में इसको। बॉल रोट भी बोलते हैं क्योंकि इस पर रोटिंग जो होती है बॉल पर भी होती है। ब्लैक लेग या ब्लैक आर्म बोलते हैं क्योंकि इसकी जो फ्रूटिंग ब्रांचेज होती है वो ब्लैक कलर की हो जाती है। या वैन ब्लाइट या वैन नेक्रोसिस, जो वैन होती है इसकी उनमें नेक्रोसिस हो जाता है, वो ब्लैक कलर की हो जाती है। ये सारे इसके सिम्टम्स हैं।
ये आप इमेज में देख सकते हो, जैसे ये ब्लाइट के सिम्टम्स आपको दिख रहे हैं पत्ती के अंदर, पत्तियों के अंदर। ये जो मैंने बताया था आपको कि एंगुलर लीफ स्पॉट, तो ये ऐसे एंग, एंगल बना लेते हैं, मतलब कोण बना लेते हैं, कोणीय पत्ती धब्बा इसको बोलते हैं। तो इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो आपको ऐसे एंगुलर में दिखते हैं, तो इसलिए आपको इसको अपने बोलते हैं एंगुलर लीफ स्पॉट। फिर मैंने कहा था कि इसको अपने बॉल रोट भी कहते हैं, तो बॉल के अंदर रोटिंग हो जाती है इस टाइप की, तो इसलिए इसको अपने कहते हैं बॉल रोट। और इस इमेज में दिखा रखा है कि इसके अंदर जो वेंस है वो कैसी ब्लैक कलर की होगी, तो ब्लैक वेंस कह लो या when necrosis कह लो, वो सारे सिम्टम्स आपको इसमें बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ कॉटन के अंदर देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब इसके management मेजर्स क्या हैं, यानी कि क्या मतलब कि जैसे रेसिस्टेंट वैरायटीज है आपकी, क्रॉप रोटेशन है, रोगिंग है, ये सब अपने management में काम में लेते हैं। तो रेसिस्टेंट वैरायटी के अंदर आपकी सुजाता होगी या C R H seventy one होगी, ठीक है। तो ये रेसिस्टेंट वैरायटीज है। क्रॉप रोटेशन करेंगे, डिफरेंट फैमिलीज लेंगे, एक ही फैमिली को बार बार ग्रो नहीं करेंगे, ठीक है। एक ही क्रॉप को बार बार ग्रो करने, करने की बजाय अपने अलग अलग क्रॉप या डिफरेंट फैमिली की जो क्रॉप है उनको अपने लेंगे, ठीक है। रोगिंग कर देंगे, जो आपके इन्फेक्टेड प्लांट है उनको फील्ड से हटा देंगे, ठीक है। कॉटन का सीड है उसकी डीलिंटिंग कर देंगे H two S O four से, इसको अपने कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड बोलते हैं। ये वन के जी सीड के अंदर सौ एम एल अपने लेंगे H two S O four, और कॉटन के सीड के अंदर, सीड के ऊपर जो आपके वो फुज होते हैं जिनको बोलते हैं लिंट, उसकी अपने डीलिंटिंग कर देंगे, ठीक है। ट्रीट करेंगे उस डीलिंटेड सीड को किससे, कार्बोक्सिन या ऑक्सी कार्बोक्सिन से, दो ग्राम वन के जी, ठीक है। पहले करेंगे डीलिंटिंग, डीलिंटिंग करने के बाद में जो डीलिंटेड सीड है उनको सीड ट्रीटमेंट करेंगे किससे, कार्बोक्सिन या ऑक्सी कार्बोक्सिन वन के जी सीड के अंदर टू ग्राम लेंगे, ठीक है। या फिर मैंने आपको बताया था कि बैक्टीरियल डिजीज होती है उसके लिए अपने एंटीबायोटिक्स जो होते हैं वो भी अपने काम में लेते हैं उनके management के लिए। तो जैसे स्ट्रेप्टोमाइसिन सल्फेट हो गया, टेट्रासाइक्लिन का, इन दोनों का जो मिक्सचर हो गया, ठीक है। या फिर आपका जो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड है ये भी one point two five K G per hectare के अंदर अपने अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो स्ट्रेप्टोमाइसिन है, टेट्रासाइक्लिन है, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड है, ये आपको हर बैक्टीरियल डिजीज के अंदर इसके management में काम में आते हैं। फिर नेक्स्ट जो आपकी डिजीज है वो है विल्ट ऑफ कॉटन। तो दोस्तों कॉटन के अंदर दो टाइप की डिजीज लगती है, दो टाइप के विल्ट होते हैं, एक होता है फ्यूजेरियम विल्ट, एक होता है वर्टिसिलियम विल्ट, ठीक है। तो पहले अपने पढ़ेंगे जो फ्यूजेरियम विल्ट है, तो इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो है फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम फॉर्मा स्पीसीज वास इन्फेक्टम। क्या है? Fusarium oxysporum forma species vas infectum. इसके सिम्टम्स जो होते हैं आपको वो क्रॉप पर हर स्टेज पर मिलेंगे। क्या? हर स्टेज पर आपको इसके सिम्टम्स मिलेंगे। इसके जो अर्लीस्ट सिम्टम है वो आपको सीडलिंग के अंदर जो आपका जो कोटिलेडॉन्स हो यानी कि जो बीज पत्थर होता है वहाँ पर मिलते हैं। तो वो किस टाइप के मिलते हैं? येलो या येलो के बाद में इसमें ब्राउनिंग यानी येलो या ब्राउन कलर के आपको सिम्टम्स मिलते हैं कोटिलेडॉन्स पर, ठीक है।
जो पेटियल्स होता है, जो आपका डंठल होता है, उसका जो बेस होता है वो उसमें ब्राउन कलर की रिंग आपको देखने को मिलती है और उसके बाद में विल्टिंग हो जाती है और पूरी की पूरी सीडलिंग आपकी ड्राई हो जाती है, ठीक है। क्या होता है कभी कभी इसमें विल्टिंग में क्या होता है कि आपका प्लांट का एक ही पोर्शन अफेक्टेड होता है इस विल्ट से, तो उसको बोलते हैं अपने पार्शियल विल्टिंग, ठीक है। मतलब कई बार क्या होता है कि जो प्लांट का वन पोर्शन ही अफेक्ट होता है तो उसको अपने पार्शियल विल्टिंग बोल देते हैं। और जो आपका जो विल्टेड जो स्टेम होता है उसको जब अपने स्प्लिट करके देखते हैं ना, उसके अंदर जो वेस्कुलर टिश्यू होते हैं वो ब्राउन या ब्लैक कलर के हो जाते हैं। तो ये विल्ट का मेजर सिम्टम है, आपको ध्यान रखना है। ब्राउन या ब्लैक कलर के आपको सिम्टम दिखते हैं स्टेम के जो वेस्कुलर जो टिश्यू होते हैं उसके अंदर, जब आप स्टेम को मतलब स्प्लिट करके देखते हैं तो, ठीक है। तो ये थे आपके फ्यूजेरियम विल्ट के सिम्टम्स। आप इमेज में भी देख सकते हो, इसमें आपको विल्टिंग स्टैंडिंग क्रॉप में आपको विल्टिंग देखने को मिल रही है, या आपको लीफ पर विल्टिंग देखने को मिल रही है, यानी कि इसमें आपको क्लोरोसिस और जो नेक्रोसिस है वो देखने को मिलता है। क्लोरोसिस से मतलब है कि जब येलो येलो कलर जो होता है, येलो कलर की पत्ती होती है आपकी, सॉरी जो ग्रीन कलर की जो पत्ती होती है वो आपकी जब येलो के अंदर कन्वर्ट हो जाती है तब उसमें उसको बोलते हैं अपने क्लोरोसिस, है ना। और जब वो येलो कलर की पत्ती ब्राउन या ब्लैक कलर में जाती है तो उसको अपने बोलते हैं नेक्रोसिस। तो ये दोनों टाइप के आपको सिम्टम इसमें देखने को मिल रहे हैं। और जो आपकी नेक्स्ट जो इमेज है उसमें आपको क्या मिल रहा है कि जो आपका जो स्टेम है उसको अपने उसको जब स्प्लिट करके देखते हैं तो ब्राउन या ब्लैक कलर के आपको वो जो वेस्कुलर टिश्यू है स्टेम ब्राउन या ब्लैक कलर के अपने को सिम्टम देखने को मिल रहे हैं। तो यह जो आपका फ्यूजेरियम विल्ट है कॉटन, उसके ये सिम्टम्स हैं। management कैसे करेंगे, वही है कि पहले तो अपने H two S O four से डीलिंटिंग कर देंगे, जो डीलिंटेड जो सीड है उसकी वो सीड ट्रीटमेंट करेंगे, वही कार्बोक्सिन या कार्बेंडाजिम से वन के जी सीड के अंदर टू ग्राम लेंगे। और जो इन्फेक्टेड प्लांट के जो पार्ट्स हैं उनको रिमूव कर देंगे और जला देंगे, ठीक है। और जो पोटास की पोटास की या फिर जो आपका एफ I am है, एफ I am है या जो कंपोस्ट है उनकी अपने हैवी डोज अप्लाई करेंगे, ठीक है, मात्रा को बढ़ा देंगे। रेसिस्टेंट वैरायटीज़ है उनको ग्रो करेंगे, जैसे वारालक्ष्मी है, विजय प्रताप और जियादार। तो ये फ्यूजेरियम जो विल्ट है उसके प्रति रेसिस्टेंट वैरायटी है वारालक्ष्मी, विजय प्रताप या जियादार। फिर नेक्स्ट जो आपका है वो है वर्टिसिलियम विल्ट ऑफ कॉटन। अभी अपनों ने पढ़ा था फ्यूजेरियम विल्ट ऑफ कॉटन, तो नेक्स्ट आपका है वर्टिसिलियम विल्ट ऑफ कॉटन। ये किससे होता है? ये होता है अपना वर्टिसिलियम डेली से। किससे होता है? वर्टिसिलियम डेली इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है। सिम्टम्स देखते हैं तो जो वेंस है उनके अंदर आपको ब्रोंजिंग देखने को मिलती है। शुरू में जो वेंस होती है उसमें ब्रोंजिंग देखने को मिलती है। उसमें उसके बाद आपको क्या दिखता है कि जो इंटरवेनल क्लोरोसिस हो जाता है। इंटरवेनल क्लोरोसिस से क्या होता है, जो वेंस है वो तो ग्रीन रहती है, वेंस के बीच में क्या होता है आपको येलोविंग देखने को मिलती है पत्तियों के अंदर, तो उसको बोलते हैं अपने इंटरवेनल क्लोरोसिस, ठीक है। और बाद में क्या होता है वो येलोविंग बाद में धीरे धीरे ड्राई होती जाती है, ब्राउन कलर की होती है, फिर ड्राई होती जाती है और लास्ट में आपको स्कॉर्चड अपीयरेंस देखने को मिलती है, ठीक है।
तो ये सिम्टम्स है। उसके बाद में आपकी जो लीफ की मार्जिन है वो ड्राई होने लग जाती है और जो वेंस के बीच का जो एरिया है वो भी आपका ड्राई होने लग जाता है। तो ये टाइगर स्ट्राइप और टाइगर क्लो जो अपीयरेंस है ये भी, ये भी आपको बाद में देखने को मिलती है, यानी कि जो टाइगर का जो पंजा होता है ना उस टाइप के आपको इसमें सिम्टम देखने को मिलते हैं। जो इन्फेक्टेड स्टेम या इन्फेक्टेड रूट है जब उसको अपने स्प्लिट करते हैं यानी उसको जब अपने काटते हैं तो उसमें पिंकिश कलर का आपको डिस्कलरेशन देखने को मिलता है। अभी अपनों ने फ्यूजेरियम विल्ट में बात की थी, जब आप स्टेम को स्प्लिट करते हैं उसमें ब्राउन या ब्लैक कलर का आपको वो देखने को मिलते मिल रही थी डिस्कलरेशन, यानी वो फ्यूजेरियम विल्ट के सिम्टम थे। लेकिन इसमें जब अपने रूट स्टेम को काट के देखते हैं तो आपको पिंकिश कलर का डिस्कलरेशन देखने को मिलता है वर्टिसिलियम विल्ट के अंदर। ये इमेज में भी आप देख सकते हो, ये आपका पिंकिश जो आपका है डिस्कलरेशन देखने को मिल रहा है। management कैसे करेंगे, तो management लगभग सेम ही है फ्यूजेरियम विल्ट की जैसे जो एसिड से डिलिंटेड किए हुए सीड है उनको ट्रीटमेंट करेंगे कार्बोक्सिन या कार्बेंडाजिम से। जो आपका इन्फेक्टेड प्लांट पार्ट्स है उनको रिमूव कर देंगे, एफ वाई एम की डोज है वो बढ़ा देंगे और जो रेसिस्टेंट वैरायटीज है वो ग्रो करेंगे, जैसे सुजाता है, सुवीन, सुजाता, सुवीन और C B S one five six. तो ये कुछ इसकी रेसिस्टेंट वैरायटीज है। management लगभग सेम ही है इसका। फिर नेक्स्ट आपकी जो डिजीज है कॉटन के वो है एंथ्रेक्नोज ऑफ कॉटन। किससे होती है? कोलेटोट्राइकम गोसिपाई। तो इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो है कोलेटोट्राइकम गोसिपाई। इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो आपको सीडलिंग पर देखने को मिलते हैं। पैथोजन जो होता है आपका सीडलिंग को इफेक्ट करता है। और क्या होता है कि इसमें छोटे छोटे आपको स्पॉट देखने को मिलते हैं रेड कलर के, यानी कि जो कोटिलेडोन होता है या फिर जो आपकी पत्तियां होती है ना उन पर आपको जो मतलब सर्कुलर यानी कि गोल आपको रेड कलर के स्पॉट देखने को मिलते हैं एंथ्रेक्नोज के अंदर। इसके अलावा इसका जो मोस्ट जो इम्पोर्टेंट जो सिम्टम है वो है बॉल स्पॉटिंग। बॉल स्पॉटिंग क्या होता है? बॉल्स जो होती है कॉटन की उस पर आपको स्पॉट देखने मिलते हैं। वाटर सोकड गोल कलर गोल होते हैं शेप में और रेड कलर के, रेड या ब्राउन कलर के आपको स्पॉट देखने को मिलते हैं। पहले रेड होते हैं उसके बाद वो ब्राउन कलर के हो जाते हैं ना, यानी कि बॉल स्पॉटिंग बोलते हैं इसको। बॉल पर आपको स्पॉट देखने को मिलते हैं, वाटर सोकड स्पॉट होते हैं, सर्कुलर होते हैं शेप में, आपको पहले रेड होते हैं और बाद में वो ब्राउन कलर के। तो ये इसका मेजर सिम्टम है। और जो इन्फेक्टेड बॉल्स है उन उनकी जो ग्रोथ है रुक जाती है और वो लास्ट में क्या हो जाता है, ड्राई हो जाते हैं, ठीक है। तो ये इसके मेजर सिम्टम्स थे एंथ्रेक्नोज ऑफ कॉटन के। आप इमेज में भी देख सकते हो, ये पत्ती है, इसमें आपको सर्कुलर रेड कलर के सिम्टम देखने को मिल रहे हैं और जो बॉल्स है इस पर भी आपको ब्राउन कलर के सर्कुलर स्पॉट देखने को मिल रहे हैं। ब्राउन जो बॉल स्पॉट स्पॉटिंग जो इसका मेजर सिम्टम है। अब इसका management कैसे करेंगे, तो वही लगभग management सेम ही है इसका। जो एसिड से डिलिंटेड जो सीड है उनका ट्रीटमेंट करेंगे कार्बोक्सिन या कार्बेंडाजिम से, रिमूव करेंगे या बर्न कर देंगे जो इन्फेक्टेड प्लांट प्लांट पार्ट्स है, रोगिंग कर देंगे जो आपके डिजीजेड प्लांट पार्ट्स है, उनकी फील्ड से उनको हटा देंगे।
या फिर क्या जब बॉल फॉर्मेशन जो स्टेज होती है, जब बॉल बनती है उस टाइम क्या करेंगे अपने मैंकोजेब की स्प्रे करेंगे टू के जी, या फिर जो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड आता है टू पॉइंट फाइव के जी। इसके अलावा अपने कार्बेंडाजिम भी काम में लेते हैं पाँच सौ ग्राम पर हेक्टेयर। तो एंथ्रेक्नोज के ये कंट्रोल मेजर्स हैं, इनसे अपने एंथ्रेक्नोज जो डिजीज़ को management कर सकते हैं। फिर आपकी जो नेक्स्ट जो डिजीज़ है कॉटन की वो है ग्रे मिल्ड्यू या एरियोलेट मिल्ड्यू, या फिर इसको अपने दहिया डिजीज भी कह देते हैं, कॉटन की दहिया डिजीज, ठीक है। इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो है रेमुलेरिया एरियोला। रेमुलेरिया एरियोला है, इसलिए इसी को अपने कह देते हैं एरियोलेट मिल्ड्यू भी कह देते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें जो आपकी जो मैच्योरिटी मैच्योरिटी स्टेज होती है ना, मैच्योरिटी के पास इसके जो सिम्टम्स आपको देखने को मिलते हैं। इसमें क्या होता है, जो प्लांट की जो नीचे वाली पत्तियां होती हैं, जो बॉटम लीव्स होती है, नीचे वाली जो पत्तियां होती है उसकी भी अंडर सरफेस यानी कि नीचे वाली सरफेस पर आपको सिम्टम देखने को मिलते हैं। यानी कि जो आपकी प्लांट है उसकी जो नीचे वाली जो बॉटम लीव्स होती है उसके अंडर सरफेस, नीचे वाली सरफेस पर आपको, लोअर सरफेस पर आपको सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। और जो सिम्टम्स होते हैं वो आपको वाइटिश ग्रे कलर का आपको पाउडरी ग्रोथ यानी कि वाइट कलर के आपको सिम्टम्स, पाउडर जैसे सिम्टम देखने को मिलते हैं। फिर क्या होता है, वो पहले तो आपको बॉटम लीव्स के लोअर सरफेस पर दिखने को मिलते हैं, फिर वो सिम्टम्स ऊपर वाली सरफेस पर भी आ जाते हैं, यानी कि अपर सरफेस पर भी आ जाते हैं, ठीक है। और फिर वो धीरे धीरे जो इन्फेक्शन है आपका बढ़ता जाता है, पहले बॉटम लीव्स पर होता था, बॉटम लीव्स से फिर आपका वो अपर लीव्स पर चला जाता है, और अपर लीव्स से फिर क्या होता है, वो धीरे धीरे पूरे प्लांट को अफेक्ट कर देता है। और जो अफेक्टेड इससे पत्तियां हैं वो आपके ड्राई हो जाती है, येलोविश ब्राउन कलर की हो जाती है और गिर जाती है नीचे। तो ये इस टाइप के इसमें सिम्टम्स आते हैं ग्रे मिल्ड्यू के अंदर। ये आप इमेज में देख सकते हो, या जो पहले लोअर सरफेस जो होती है बॉटम लिप्स की, वहाँ पर आपको वाइट कलर की वो ग्रोथ देखने को मिलती है, वाइटिश ग्रोथ। और उसके बाद में ये जो अपर सरफेस पर भी आपको सिम्टम, यानी कि पहले बॉटम लिप्स की लोअर सरफेस पर, फिर अपर सरफेस पर भी ये सिम्टम देखने को मिलते हैं। अब इसको management कैसे करेंगे, इसका जो आपके इन्फेक्टेड जो क्रॉप रेजिड्यू है उनको रिमूव कर देंगे या बर्न कर देंगे, रोग आउट कर देंगे, सेल्फ सोवन जो कॉटन प्लांट यानी अपने आप जो ग्रो करने वाले कॉटन के प्लांट हैं उनकी रोगिंग कर देंगे अपने, या जो जो नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर है उसकी जो एक्सेसिव डोज है उनको अवॉइड करेंगे, या अपने कार्बेंडाजिम की स्प्रे करेंगे, पाँच सौ ग्राम लेंगे पर हेक्टेयर के अंदर, ठीक है। इसके अलावा आपकी जो रेसिस्टेंट वैरायटी जैसे सुजाता या वारालक्ष्मी, ये भी इसके कंट्रोल मेजर्स में काम आते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैंने आपको तीन चार लेक्चर पढ़ाए हैं, तो उसमें लगभग ये कुछ management तो लगभग सेम ही आते हैं कि रिमूव कर देंगे, बर्न कर देंगे इन्फेक्टेड प्लांट है, इसको क्रॉप रोटेशन हो गया, रोगिंग हो गया। तो ये जो सिम्टम्स है आपको, ये जो आपके management से प्रैक्टिसेस है, ये लगभग हर आप हर किसी डिजीज़ में आपको मिल जाती है, ठीक है।
फिर नेक्स्ट आपकी डिजीज है रूट रोट ऑफ कॉटन। क्या है? रूट रोट ऑफ कॉटन, जड़ गलन ऑफ कॉटन बोलते हैं इसको हिंदी में। तो इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो है राइजोक्टोनिया बटाटिकोला। क्या है? राइजोक्टोनिया बटाटिकोला। कई जगह आपको राइजोक्टोनिया सोलेनी भी मिल जाएगा। ये एक सॉइल बोर्न पैथोजन है। क्या है ये? सॉइल बोर्न पैथोजन है। इसके जो सिम्टम्स होते हैं ना वो उसमें क्या होता है, इसमें मतलब अचानक ही विल्टिंग देखने को मिलती है आपको, और जो विल्टिंग देखने को मिलती है आपको वो पैचेज के अंदर देखने को मिलती है। पैचेज के अंदर कहने के मतलब कुछ जगह आपको विल्टिंग देखने को मिलेगी, कुछ जगह आपको क्रॉप अच्छी भी मिलेगी। ऐसे पैचेज के अंदर आपको विल्टिंग देखने को मिलती है रूट रोट ऑफ कॉटन के अंदर। और इनसे इन्फेक्टेड प्लांट को जब आप उखाड़ के देखते हैं ना, पुल्ड आउट करके देखते हैं, तो आपको जो रूट जो सिस्टम है वो पूरा का पूरा आपको रोटिंग देखने को मिलती है रूट जो सिस्टम के अंदर, यानी कि पूरी पूरी रूट जो होती है आपकी सड़ जाती है, ठीक है। और आपको स्क्लेरोटिया देखने को मिलते हैं ब्राउन कलर के, जो आपके रूट्स होती है वहाँ पर ब्राउन कलर के आपको स्क्लेरोटिया देखने को मिलते हैं। तो ये इसके मेजर सिम्टम है। एक तो इसमें अचानक विल्टिंग हो जाती है वो भी पैचेज के अंदर, और दूसरा जो इसका रूट जो सिस्टम है वो पूरा उसमें रोटिंग हो जाती है। ये इमेज में देख लो, ये जो आपको विल्टिंग देखने को मिल रही है जो पैचेज में, यानी कि कहीं पर विल्टिंग होगी, कहीं पर आपकी क्रॉप ठीक खड़ी है। और ये जो सेकंड इमेज में है ये है आपके जो रूट की रोटिंग हो रही है, यानी पूरे जो रूट सिस्टम है पूरा आपका वो रोटिंग हो जाती है उसकी। इसका management कैसे करेंगे, तो सीड ट्रीटमेंट करेंगे ट्राइकोडर्मा विरिडी से, फोर ग्राम पर के जी सीड के अंदर लेंगे ट्राइकोडर्मा विरिडी। या अपने करेंगे ड्रेंचिंग, ड्रेंचिंग भी कैसी स्पॉट ड्रेंचिंग करेंगे zero point one percent carbendazim से। स्पॉट ड्रेंचिंग से मतलब है कि अपने मतलब कि पूरी आपकी जो क्रॉप है, पूरी जो फील्ड है उसमें अपने पूरे में एक साथ ड्रेंचिंग ना करके स्पॉट में ड्रेंचिंग करेंगे। जहाँ पर विल्टिंग के सिम्टम आपको पैचेज में दिखते हैं वहाँ पर आपने ड्रेंचिंग करेंगे। एफ वाई एम जो है वो अप्लाई करेंगे टेन टन पर हेक्टर की रेट से, या फिर जो नीम केक आती है वो एक सौ पचास के जी पर हेक्टर अपने अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ये था आपका रूट रोट ऑफ कॉटन का management. अब आपकी नेक्स्ट जो डिजीज़ है कॉटन की वो है लीफ कर्ल ऑफ कॉटन। क्या है? लीफ कर्ल ऑफ कॉटन, जो होती है कॉटन लीफ कर्ल वायरस से। किससे होती है? ये एक वायरल डिजीज है, कॉटन लीफ कर्ल वायरस से होती है। और जो इसका वेक्टर होता है वो है वाइट फ्लाई, बेमिशिया टेबेकी जिसको कहते हैं। तो वाइट फ्लाई जो है लीफ कर्ल ऑफ कॉटन जो आपकी डिजीज है इसका क्या है, वेक्टर है, वायरस से होती है। वायरस को एक जगह से दूसरी दूसरी जगह ट्रांसफर करने का काम करता है वेक्टर, और वेक्टर होता है आपका वाइट फ्लाई, ठीक है। इसमें सिम्टम्स क्या होते हैं, इनकी जो पत्तियां होती है ऊपर की ओर कर्ल हो जाती है, यानी कि अपवर्ड ऊपर की ओर, ऊपर की साइड कैसे हो जाती है, मुड़ जाती है, कर्ल हो जाती है। और जो इसकी जो वैंस होती है ना वो थिकनिंग हो जाती है उसमें, यानी कि पत्तियां तो ऊपर की ओर मुड़ जाएगी और जो वैंस जो होती है वो मोटी हो जाती है, थिकनिंग हो जाती है ना उनकी। और जो इन्फेक्टेड जो प्लांट्स होते हैं उनकी ग्रोथ कम हो जाएगी और जो यील्ड है वो आ, कम होगी, ठीक है। तो ये इसके मेजर सिम्टम है। देखो इमेज में देख सकते हो जो पत्तियां आपके ऊपर की ओर अप मतलब कि कर्लिंग दिख रही है पत्तियां, और ये जो वेंस होती है ये आपकी थिकनिंग यानी कि मोटाई मोटी हो जाती है वेंस। तो ये लीफ कर्ल ऑफ कॉटन के सिम्टम्स है।
अब इसका management कैसे करेंगे, रेसिस्टेंट या टॉलरेंट वैरायटीज यूज करेंगे, ठीक है। गुड सीड यानी कि हेल्दी जो सीड्स है वो यूज करेंगे, या जो इन्फेक्टेड प्लांट के पार्ट्स हैं उनको रिमूव कर देंगे, जला देंगे। कॉटन के पास अपने टोमेटो जो क्रॉप है वो नहीं लगाएंगे, यानी कि टोमेटो क्रॉप के पास कॉटन नहीं लगाएंगे, क्योंकि ये जो वाइट फ्लाई है ये आप इसके प्रति जो टोमेटो है ये ससेप्टिबल है, ठीक है, यानी कि ऐसी कोई क्रॉप नहीं लगाएंगे जो वाइट फ्लाई के प्रति ससेप्टिबल हो कॉटन के पास। क्रॉप रोटेशन हो गया। फिर आपका जो एसीफेट है यानी कि जो वेक्टर है जो वाइट फ्लाई है उसको कंट्रोल करने के लिए अपने एसीफेट या इमिडाक्लोप्रिड ये अपने काम मिलेंगे, ठीक है। तो ये management थे लीफ कर्ल ऑफ कॉटन के। अब कुछ फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होते हैं कॉटन के अंदर, कायिकी विकार जिसको अपने कह देते हैं। पहला इसमें sickle leaf disease of cotton जो होता है फॉस्फोरस की डेफिशिएंसी से। सिकल लीफ ऑफ कॉटन, इसमें क्या होती है, कॉटन की जो पत्तियां होती है वो सिकल जैसी हो जाती है। सिकल यानी कि जो आपकी दरांती होती है, जो आपका हंसिया होता है जिसको अपने बोलते हैं, उस शेप में हो जाती है, जैसे इस टाइप की हो जाती है आपकी, है ना। तो सिकल लीफ डिजीज बोलते हैं इसको कॉटन की। ये होती है फॉस्फोरस की डेफिशिएंसी से। तो सिम्टम्स मैंने बताया आपको ऐसे हो जाते हैं, और इसकी management के लिए अपने क्या ऐसा फर्टिलाइजर अप्लाई करेंगे जिसमें फॉस्फोरस हो, यानी कि फॉस्फोरस अप्लाई करेंगे ज़्यादा, ठीक है। कॉटन के अंदर आपने रेडनिंग देखी होगी, कॉटन की पत्तियां आपकी रेड कलर की हो जाती है, वो मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी से होती है। तो ये मैग्नीशियम सल्फेट से, मैग्नीशियम सल्फेट अप्लाई करेंगे तो मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी दूर हो जाएगी, ठीक है। क्रिंकल लीफ ऑफ कॉटन, ये ध्यान रखना है, जो क्रिंकल लीफ ऑफ कॉटन है मैंगनीज की टॉक्सिसिटी से होती है। जो रेडनिंग है कॉटन की वो होती है मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी से, और जो क्रिंकल लीफ है कॉटन की ये होती है मैंगनीज की टॉक्सिसिटी से। तो ये थोड़ा आप ध्यान रखना। फिर नेक्स्ट है तिड़क। तिड़क तो कॉटन के अंदर जो तिड़क होती है वो होती है वाटर स्ट्रेस, या फिर इसके लिए जो वाटर फ्लाई है वो भी रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। तो तिड़क क्या होती है, तिड़क में क्या होती है, जो आपकी जो कॉटन की जो बॉल्स होती है ना वो पूरी तरह से ओपन नहीं हो पाती, उसको बोलते हैं अपने तिड़क, जो वाटर की कमी से होती है। तो ये कॉटन के फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर थे। अब इसकी कुछ माइनर डिजीज है वो भी आप देख लो, खाली इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो आपको याद रखना है। लीफ ब्लाइट ऑफ कॉटन होती है आपकी अल्टरनेरिया मैक्रोस्पोरा से। Leaf blight of cotton Alternaria macrospora. Leaf spot of cotton होती है आपकी सर्कोस्पोरा गोसिपिना से। किससे होती है? लीफ स्पॉट ऑफ कॉटन होती है आपकी सर्कोस्पोरा गोसिपिना से। चारकोल रोट ऑफ कॉटन होती है आपकी मैक्रोफोमिना फेजुलिना से। मैक्रोफोमिना फेजुलिना से होती है आपकी चारकोल रोट ऑफ कॉटन, ठीक है। एक आपने देखा पढ़ा होगा कि स्टेनोसिस, कॉटन के अंदर स्टेनोसिस हो जाता है, जो किससे होता है, फाइटोप्लाज्मा से। इसमें क्या होता है, स्टेनोसिस कह लो या स्मॉल लीफ कह लो, यानी स्टेनोसिस इसमें क्या होता है कि जो पत्ती होती है उसकी साइज क्या होती है, रिड्यूस हो जाती है, reduction in the leaf size, यानी कि लीफ की जो पत्ती की साइज है वो कम हो जाती है, यानी कि स्मॉल लीफ हो जाती है। तो वो होता है आपका स्टेनोसिस, फाइटोप्लाज्मा से होता है। और फाइटोप्लाज्मा का जो वेक्टर है वो अभी तक पता नहीं चल पाया कि फाइटोप्लाज्मा का वेक्टर क्या है, ठीक है। तो स्टेनोसिस होती है, स्मॉल लीफ हो जाती है, इसमें फाइटोप्लाज्मा से होती है, ठीक है।
तो ये थी आपकी कॉटन की जो डिजीजेज थी, मेजर डिजीज, माइनर डिजीज या जो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर थे, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।